हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel पर। आज का वीडियो बहुत ही कमाल का होने वाला है, क्योंकि आज हम जानेंगे एक ऐसे पक्षी के बारे में जो सिर्फ आगे नहीं बल्कि पीछे की तरफ भी उड़ सकती है। जी हाँ, आज हम hummingbird के बारे में कुछ ऐसे facts को जानेंगे जो शायद ही आपको पता है। तो वीडियो को स्किप मत करना, वरना बहुत कुछ मिस कर जाओगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर 1, पूरी दुनिया में hummingbird की करीब 300 से ज्यादा प्रजातियां पाई जाती है। hummingbird बहुत से अलग अलग कलर्स में पाया जाता है। इनमें male hummingbird female hummingbird से ज्यादा कलरफुल और सुंदर होता है। ज्यादातर प्रजाति की hummingbird 4 से 5 इंच तक होती है और इसका वजन 6 से 7 ग्राम तक होता है। सबसे बड़ी hummingbird को जाइंट hummingbird कहा जाता है, जिसका साइज 9 से 10 इंच और वजन 18 से 24 ग्राम की होती है। और सबसे छोटी hummingbird की साइज सिर्फ 2 इंच और वजन 2 ग्राम ही होता है, जिसे बी hummingbird कहते हैं। hummingbird दुनिया का सबसे छोटी पक्षी है। नंबर 2, hummingbird बाकी पक्षियों की तरह चल और कूद नहीं सकते हैं, क्योंकि इनके पैर बहुत ही कमजोर होते हैं। ये अपने पैरों की मदद से सिर्फ बैठ सकती है और 1-2 कदम ही चल सकती है। hummingbird helicopter की तरह आगे पीछे और दाएं बाएं बहुत ही आसानी से उड़ सकती है और ये हवा में एक ही जगह खड़ी रह सकती है, जो कि बाकी पक्षियों के लिए नामुमकिन है। इसलिए hummingbird को प्रकृति का हेलीकॉप्टर भी कहा जाता है। इनकी स्पीड 70 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है। hummingbird उड़ते वक्त अपने पंखों को एक सेकेंड में 80 से 100 बार फड़फड़ाती है। ये इतना फास्ट होता है कि अपने आंखों से पंखों को फड़फड़ाते नहीं देख सकते। वैसे कुछ प्रजाति की hummingbird एक सेकेंड में 3 से 4 बार ही अपने पंखों को फड़फड़ाती है। hummingbird जब उड़ती है तब हमिंग साउंड आता है, इसलिए इसे hummingbird कहा जाता है। नंबर 3, hummingbird की सुनने और देखने की क्षमता बहुत ही ज्यादा होता है। hummingbird जब आराम कर रही होती है तब उसका दिल 1 मिनट में 225 बार धड़कता है और जब वो उड़ रही होती है तब उसका दिल 1 मिनट में 1200 बार धड़कता है, यानी हर एक सेकेंड में 20 बार, जो कि पूरी दुनिया में जितने भी पक्षी है उन सबसे ज्यादा है। hummingbird का दिमाग बहुत ही तेज होता है। hummingbird का दिमाग बाकी पक्षियों के मुकाबले उसके शरीर के साइज के हिसाब से ज्यादा बड़ा होता है। hummingbird का दिमाग इसके शरीर का 4.2% होता है। ये अपने एरिया के फूलों को कभी नहीं भूलती, क्योंकि इसके याददाश्त बहुत ही तेज होता है। नंबर 4, hummingbird की चोंच लंबी होती है और आगे से थोड़ी मुड़ी हुई होती है। hummingbird की जीभ इसकी चोंच से लगभग दुगनी लंबी होती है और इसकी चोंच इसके मुंह से लेकर इसके सिर तक कुछ इस तरह से रहते हैं, इसलिए यह फूलों में गहराई तक पहुंच जाती है। इसमें मौजूद मैकेनिज्म किसी भी पक्षी की तुलना में बहुत ही पावरफुल होता है। hummingbird की जीभ दो पतली सी ट्यूब से मिलकर बनी हुई होती है, जो बहुत सारे फ्लैप्स से मिलकर बना हुआ होता है और ये जितने भी फ्लैप्स है ये इस रोड से जुड़ा हुआ होता है। जब hummingbird खा नहीं रही होती है तब ये फ्लैप्स इस रोड से जुड़ा हुआ होता है। लेकिन जब hummingbird अपनी जीभ से फूलों का रस चूसने के लिए फूलों के अंदर डालती है तो hummingbird की जीभ दो हिस्सों में बढ़ जाता है और ये जितने भी फ्लैप्स हैं वो खुल जाते हैं। फिर जैसे ही इसके जीभ में फूलों का रस भर जाता है तब सारे फ्लैप्स बंद हो जाते हैं ताकि hummingbird के मुंह में फूल का रस पहुंचाया जा सके। इस पूरे प्रोसेस में सिर्फ 0.05 सेकेंड से भी कम टाइम लगता है और ऐसा दिन में हजारों बार होता है। नंबर 5, hummingbird का खाना फलों और फूलों का रस होता है, लेकिन hummingbird फलों और फूलों के रस को सूंघ नहीं सकती है क्योंकि इनकी सूंघने की क्षमता ना के बराबर होता है। यह फूलों को उनके कलर देखकर उसका रस चूसती है। इनको रेड कलर का फूल ज्यादा पसंद होता है। इसके अलावा ये छोटे मोटे कीड़े मकोड़ों को भी खाती है। hummingbird हर 10 से 15 मिनट पे खाना खाती है क्योंकि यह हमेशा उड़ती रहती है और उड़ने के कारण इसकी एनर्जी बहुत ही जल्दी खत्म हो जाती है। hummingbird बिना खाए सिर्फ 3 से 4 घंटे ही जिंदा रह सकती है। hummingbird बाकी पक्षियों की तरह घोंसला बनाकर रहती है। इसका घोंसला इनके साइज के हिसाब से छोटा या बड़ा होता है। इनकी अंडे की साइज सिर्फ 0.5 इंच यानी आधा इंच ही होता है, जो एक मटर के दाने जितना है। hummingbird एक बार में 2 अंडे ही देती है। hummingbird की लाइफ स्पेन यानी जीवन काल 3 से 4 साल का होता है। आपको ये facts कैसे लगे कमेंट में बताना मत भूलिएगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा ताकि उन्हें भी कुछ नया जानने को मिले। मिलते हैं अगले वीडियो में।